Welcome to clean news. आइए जानते हैं शाम की 10 बड़ी खबरों को। मध्य प्रदेश के किस जिले से आप खबर को देख रहे हैं, हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कक्षा छह से दसवीं के छात्रों के लिए खुशखबरी, खाते में आएगी राशि। मध्य प्रदेश के छात्रों के लिए खुशखबरी है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय भारत सरकार के इंस्पायर अवार्ड मानक योजना के तहत विद्यार्थियों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इस योजना में मान्यता प्राप्त शासकीय, निजी अनुदान प्राप्त विद्यालयों के 10 से 15 वर्ष की आयु वर्ग और 6 से 10वीं कक्षा में अध्ययनरत विद्यार्थियों की आइडिया को ऑनलाइन नामांकन किया जाना है। चयनित विद्यार्थियों को अवार्ड की राशि पुरस्कार स्वरूप उनके खातों में भेजी जाएगी। आइडिया अपलोड करने की अंतिम तिथि 20 सितंबर 2021 है। इस संबंध में जिला शिक्षा अधिकारी ने पत्र एवं दिशा निर्देश जारी किए हैं। खुशखबरी, बच्चों की थ्री डोज वैक्सीन को मिली मंजूरी। देश भर में कोरोना की तीसरी लहर की आशंका के बीच एक बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल भारत की दवा नियामक ने आज तीन खुराक वाली कोरोना वैक्सीन को आपातकालीन उपयोग की मंजूरी दे दी है। अब इस डीएनए वैक्सीन का उपयोग 12 साल से अधिक उम्र के बच्चों पर किया जा सकेगा। आपको बता दें कि देश भर में उपयोग होने वाला अधिकृत ये छठा वैक्सीन होगा। कर्मचारियों को लगा बड़ा झटका, अब 24 अगस्त को होगा फैसला। मध्य प्रदेश के कर्मचारियों को एक बार फिर से बड़ा झटका लगा है। दरअसल मंत्री महेंद्र सिंह सिसोदिया द्वारा बर्खास्त और निलंबित कर्मचारियों से चर्चा को एक बार फिर टाल दिया गया है। वहीं अब ये चर्चा 24 अगस्त को होगी। आपको बता दें कि बर्खास्त और निलंबित कर्मचारियों के साथ मंत्री महेंद्र सिंह सिसोदिया की चर्चा गुरुवार को होनी थी। वहीं कर्मचारियों संगठन की प्रमुख द्वारा बताया गया है कि मंत्री भोपाल से बाहर हैं, इसलिए फिलहाल चर्चा टाली गई है। CM Shivraj ने दिए सीपीए समाप्त करने के निर्देश, भोपाल की सड़कों को लेकर अहम बैठक। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शुक्रवार को मंत्रालय में वरिष्ठ अधिकारियों के साथ राजधानी भोपाल की सड़कों के संबंध में महत्वपूर्ण बैठक की। उन्होंने संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए कि सड़कों को पुनरुद्धार तुरंत किया जाए। इसी के साथ सीएम ने सीपीए को अविलंब समाप्त करने के निर्देश दिए हैं। इसी के साथ CM Shivraj ने कहा कि भोपाल नगर में सड़कों का कार्य चार एजेंसियों पीडब्ल्यूडी, नगर निगम, सीपीए तथा भोपाल विकास प्राधिकरण कर रही है। अधिक एजेंसियां होने से कार्य तत्परता के साथ नहीं हो पाता है। उन्होंने निर्देश दिए कि भोपाल की सड़कों की जिम्मेदारी एक या दो एजेंसी के पास होनी चाहिए। केंद्रीय मंत्री तोमर सिंह ने पीएम मोदी और गडकरी को दिया धन्यवाद, बोले विकास में मील का पत्थर बनेगा अटल प्रोग्रेस वे।
केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री तथा मुरैना श्योपुर सांसद नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के चौतरफा विकास की परिकल्पना को साकार रहे हैं। उनकी दूरदृष्टि के कारण हर क्षेत्र में विकास हो रहा है। केंद्र सरकार द्वारा अटल प्रोग्रेस वे को भारतमाला परियोजना में शामिल करने से पूरे ग्वालियर चंबल संभाग का चहुमुखी विकास होगा और यह प्रोजेक्ट इस अंचल की अर्थव्यवस्था के लिए मील का पत्थर साबित होगा। तोमर ने इसके लिए प्रधानमंत्री मोदी तथा केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी को धन्यवाद दिया। प्रदेश में हवाई सेवा को लेकर सीएम शिवराज का बड़ा ऐलान, नई उड़ानों का शुभारंभ। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि प्रदेश के हर जिले में हवाई पट्टी बनाई जाएगी। इसके साथ ही जिलों को उड़ान से जोड़ने के लिए आवश्यक व्यवस्थाएं की जाएंगी। शुक्रवार को जबलपुर से दिल्ली, इंदौर और मुंबई के लिए इंडिगो की नई उड़ानों के शुभारंभ पर उन्होंने ये बात कही। उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ इन उड़ानों का शुभारंभ किया। मध्य प्रदेश के 18 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी, बिजली गिरने के आसार, ऑरेंज येलो अलर्ट। नया सिस्टम बनने और मानसून एक्टिव होने से मध्य प्रदेश में एक बार फिर बारिश का दौर शुरू हो गया है। पिछले 24 घंटों में एक दर्जन से ज्यादा जिलों में बारिश देखने को मिली है और अगले तीन से चार दिनों तक अच्छी बारिश होने के आसार हैं। मध्य प्रदेश में मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों में 18 जिलों में भारी से अति भारी बारिश का ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं पांच संभागों में गरज चमक के साथ बादल गरजने, तेज हवाएं चलने के भी आसार हैं। मध्य प्रदेश के युवाओं को लेकर सीएम शिवराज सिंह का बड़ा ऐलान, प्रतिभाशाली को तलाशेगी सरकार। मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने युवाओं को लेकर बड़ा ऐलान किया है। सीएम शिवराज ने कहा कि वर्ष 2024 और 2028 ओलंपिक के लिए प्रदेश में खिलाड़ी तैयार होंगे। 18 खेल अकादमियों में प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को तराशा जाएगा। वहीं उन्होंने खिलाड़ियों से टैलेंट सर्च अभियान से जुड़ने की अपील करते हुए कहा कि रजिस्ट्रेशन कराएं, टैलेंट सर्च कार्यक्रम में भाग लें, अच्छे खिलाड़ी बने, सरकार आपके साथ है। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने की ज्योतिरादित्य सिंधिया से ये बड़ी मांग। मध्य प्रदेश को एक बार फिर हवाई सेवाओं की सौगात मिली है। इंडिगो एयरलाइंस ने आज जबलपुर से दिल्ली और मुंबई के लिए दो नई उड़ानों की शुरुआत की है और तीसरी विमान सेवा हैदराबाद के लिए 28 से शुरू होगी। इसी बीच सीएम शिवराज सिंह चौहान केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया को धन्यवाद कहा और मांग की कि मध्य प्रदेश के नागरिकों की ओर से एक अनुरोध है, जो कि महाकौशल की भी भावना है, कि जबलपुर एयरपोर्ट का नाम रानी दुर्गावती जी के नाम पर हो जाए। ये करना जन संभावनाओं का आदर होगा।
मोदी सरकार के खिलाफ एकजुट होकर प्रदर्शन करेंगे 19 विपक्षी दल, सोनिया की बैठक में बनी रणनीति। लोकसभा में हालांकि अभी समय है, लेकिन विपक्षी दलों ने मोदी सरकार को घेरने की तैयारी जोरों शोरों से शुरू कर दी है। विपक्षी दलों ने बड़े नेता एक दूसरे से मेल मुलाकात कर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार को घेरने की पुख्ता रणनीति बना रहे हैं। अब सोनिया गांधी ने 19 विपक्षी दलों से वर्चुअल मीटिंग कर मोदी सरकार को घेरने के लिए प्लानिंग की है। सोनिया की बैठक में तय हुआ कि 20 सितंबर से 30 सितंबर तक एक महीने सभी विपक्षी दल एक साथ मिलकर पूरे देश में विरोध प्रदर्शन करेंगे।
हम रोज ऐसे ही न्यूज लाते रहेंगे। आपने अभी तक clean news MP को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि कोई लेटेस्ट अपडेट मिस ना हो।